पशु को गर्मी के मौसम में यदि दस्त लग जाते हैं तो उन दस्तों को हम अपने घर पर ही रहकर पशु के ठीक कर सकते हैं। दो चीज़ें बताऊंगा जो बड़ी आसानी से हमारे घर पर ही मिल जाती हैं, कहीं बाहर से हमें लेकर आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो उन दोनों चीज़ों को आप सुन लें कि किस किस मात्रा में हमें कौन सी चीज़ देनी है और बड़ा ही खास जिसका रिजल्ट है, परिणाम है, कहीं किसी मेडिकल स्टोर पर नहीं जाना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं farming Guruji YouTube channel और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। दोस्तों सबसे पहले बात आती है कि पशु को दस्त किसी भी मौसम में लग सकते हैं और दस्त लगने के कई कारण होते हैं कि उसने सड़ा गला खा लिया या उसको अपचन या बदहजमी है या कोई ऐसी चीज़ खा ली जो अखाद्य पदार्थ जिनको हम कहते हैं, तो भी पशु को दस्त लग जाते हैं। लेकिन अलग अलग मौसम में दस्त को ठीक करने के लिए अलग अलग दवाइयाँ हैं, लेकिन आज की वीडियो में आपको विशेष रूप से गर्मी के मौसम में जो दस्त पशु को लगते हैं उनको ठीक करने के लिए दो चीज़ें बताऊंगा, तो उनको आप नोट कर, दोनों चीज़ों से आप परिचित हैं, उनको अच्छी तरह जानते हैं तो देख लें, मैं साइड में चित्र में भी लगा दूंगा ये चीज़ें। पहली जो चीज़ है उसका नाम आप नोट कर लें, उसको कहते हैं प्याज, अंग्रेजी में जिसको बोलते हैं ओनियन, और, और दूसरी भाषा में उसको कांदा भी बोलते हैं, जिसको हम सब बड़े चाव से खाते हैं प्याज। इसका हमें क्या करना है दोस्तों, प्याज दो तरह की आती है, सफ़ेद प्याज और लाल प्याज। इस फार्मूले में हमें जो प्याज लेनी है वह हमें सफ़ेद प्याज लेनी है। कितनी मात्रा में लेनी है उसका क्या करना है दोस्तों, हमें उस प्याज का रस निकाल लेना है। रस हम कैसे निकालेंगे, उसको हम कूट कर भी उसका रस निकाल सकते हैं, या एक कद्दू कस आता है, कद्दू को कसने के लिए जिसमें कांटे से होते हैं उसके ऊपर कस के फिर उसको निचोड़ कर भी हम उसका रस निकाल सकते हैं। कितनी मात्रा हमें रस की चाहिए दोस्तों, हमें प्याज के रस की मात्रा चाहिए 50 मिलीलीटर। अब इसको नापने का तरीका है कि एक छोटा गिलास आता है, हमारे गांव देहात में मिलीलीटर की यदि परिभाषा समझ में नहीं आती तो एक छोटा गिलास आता है, उसका चौथा हिस्सा हम कर लेंगे तो भी 50 मिलीलीटर हो जाएगा, 250 ग्राम के आसपास एक गिलास आता है। अब बात आती है दूसरी चीज़ हमें क्या लेनी है, हमें प्याज का रस लेना 50 मिलीलीटर। दूसरी जो चीज़ लेनी है, दूसरी चीज़ लेनी है हमें लस्सी, छाछ, मठा जिसको हम बोलते हैं। अब कई लोगों को यह बात समझ में नहीं आती, विशेषकर महाराष्ट्र की तरफ के लोगों ने कमेंट किया था, मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई थी कि ये छाछ, लस्सी, मठा जो आप बोलते हुए क्या होता है। दोस्तों, दूध को जमाकर उसका बिलोना करके उसमें से जो घी निकाल कर पीछे जो बचता है उसको छाछ, लस्सी या मठा बोलते हैं। तो उसके अंदर उसकी हमें कितनी मात्रा लेनी है, उसकी मात्रा लेनी है हमें 1 लीटर। अब करना क्या है कि जो 50 मिलीलीटर हमने प्याज का रस लिया था, उस प्याज के रस को 1 लीटर छाछ में मिलाकर अपने पशु को सुबह 10 बजे से पहले पिला देंगे। अब ये सुबह 10 बजे से पहले पिलाने का क्या मतलब है, क्या कहने का मतलब है दोस्तों, पशु को जब भी लस्सी या छाछ पिलाएं बड़ा ही काम करती है, बड़ी कारगर है, बड़ा ही असर दिखाती है।
अकेले पिलाने में भी और किसी चीज़ में मिलाकर पिलाने भी। तो लस्सी जब पशु को पिलाएं तो सुबह दस बजे से पहले ताज़ी लस्सी हम पशु को किसी भी मौसम में कभी भी पिला सकते, किसी भी प्रकार का कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो दोस्तों इस प्रकार गर्मी के मौसम में विशेषकर जब पशु को दस्त लगे तो इन दोनों चीज़ों को अपनाकर एक ही खुराक काफ़ी है। और यदि आपको लगे कि अभी थोड़ी बहुत और कसर है तो एक दिन छोड़कर एक खुराक आप दोबारा फिर दे सकते हैं, बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। यह वीडियो आपको कैसी लगी, इस वीडियो के बारे में आपको कोई शक है तो नीचे कमेंट ज़रूर करें और वीडियो कैसी लगी वह भी कमेंट करके बताएं, क्योंकि आपका एक एक कमेंट हमारा हौसला बढ़ाता है। लाइक वीडियो के लिए बनता ही। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।